आपका बहुत स्वाकत है। आज चोटी दिवाली के आपको हार्दिक शुब काम नाए। आज कह रहे हैं धंतेरस और चोटी दिवाली करते हैं एक ही दिन मना लिये। आज इस दिवाली के लिए मैंने कुशन कवर बनाया, वह मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। इसके लिए ये मेरे पास पहले का रखा हुआ कपड़ा था बचा हुआ इस कपड़े को मैंने 19 इंच चोड़ा और 19 इंच लंबा इस तरह से कवर में इसको काट लिया और फिर इसके अंदर के लिए मैंने लाइनिंग के लिए मैंने कपड़ा काट लिया और इसके अंदर मैंन ने कोई समान मैंने बज़ार से नहीं खरीदा, यह रखी हुई थी इसलिए यह चैन महल ले लिए, यह कपड़ा दि रखा वा था फम थीए हेलमेंट लिके जो एका पयोड़ीर भी जोर्डी हेलमेंट ऐसी यह हेलमेंट उसमें पेक था फम में देपा य déjà इस टालिए इस लिए मैन मες इसे स्कोर में निशान लगा लिया। निशान से निशान मीलाके मैने इस पर शिलाई कर दी। उसके बाद मिने एक अंदर ये छोटा सा स्कोर बना दिया ताकि ये फोम किuchen marka 2 पीके कर लिये। पिछे दो पीस करें पिछे वाले कपड़े में और उसके अंदर मैंने फिर चैन लगा लिए एक यह चोटा पीस है और यह के लंबा वाला फिर इसके अंदर मैंने चैन लगा लिए इस तरह से इस तरह से मैंने इसको चैन लगा के वफिर स्कोर में चारो तरफ से मैंने सील दिया। इस तरह से हमारे कुशन तयार हो गया। एक यह वाला मैंने बनाया है। यह वाला कुशन। यह मेरे गरम सूट में से बचावा कपड़ा था। यह तोड ही मोटा है कफड़ा इसलिए मैंनेस में लाइनिंग लग एसको काट लिया और्पने के बार में इस तौर सी दोनों तरफ यह चन Ó लगा दीए और लागा पिर far क्योंम्ठां बना गार के इस तरह से मैंни sekarang अई मार्केट शेकरी देया है यह अब मने आपको कुशन के शाहत लगा के दिखाती हूं यह दोनों कलार इस तरह से यह देखना पसको प्लuba सेुनर क्ले मिज़ें देंके मैं इसे लिच सूप एक शोटे 10 कंवर बना यह कुशन बनासे इसको बनां पाहिए इसको इनकी एंका इनकॉर कुरा दिखारी ऑपा रही हूं कुण कौन सा ज्यादा अच्छा लग रहा मेरे को मैं कमेंग बोश में लिक जरूर बताना यह सोफ़े केकवर तो मेरे पास पहले की रख्ञे हुए थे दोस्तों इस बार मैंने नहीं खरीदे पिछली साल के थे जुरूरी नहीं है कि हर बार हम हर चीज नहीं खरीदे यह देखो और अपनी पसंद होती है अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना सेर करना और मेरी चैनल पर अगर पहली बार हो तो आप सब्सक्राइबर जरूर करना को अगर किसी में कोई-कोई टैलर होता है सब अपना अपना काम कॉम करना चीन अपना तो आए remote पास हो जाता है और फालतु की बाते दिमाग में नहीं आती और ना किसी की फालतो adaptive बाहर हो में कोई नहीं इसलिए ये यूटूब चैनल मेरे को बहुती अच्छा लगा इसमें मैं कुछ न कुछ जैसा मेरे को आता है मैं करती रहती हूं